स्वर्गवासी श्रीमती अलका हेमंत पाटिल इनके स्मृति प्रीत्यर्थ। अंध अपंगों को नई नई ऊंचाइयां प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने वाली लेखमाला। Client service department, National Association for the Blind, India के ग्रामीण अपंग सशक्तिकरण कार्य के लिए समर्पित। सौराष्ट्र का लाल श्री Laljibhai Prajapati. मनुष्य का स्वभाव अगर मिलनसार हो तो उसे कई सारे दोस्त मिल जाते हैं या उनका संबंध कईयों से प्रस्थापित हो जाता है। मनुष्य अपने समाज के कई लोगों से मिलकर रहता हो, समाचार पढ़ता या सुनता हो, सबसे जुड़ाव रखते हुए ज्यादा से ज्यादा जानकारी हासिल करता हो, पर विपदा की घड़ी में जब वह खुद आ जाता है तो उसमें से बाहर आने के लिए अच्छी राह चुनने में बड़ी कठिनाइयां सामने आती है, क्योंकि पहली बार तो कोई भी अपने आप को भविष्यकाल में विपदा आ जाए या कोई बड़ी आपत्ति आ जाए, यह बातें वह ना तो सोचना चाहता है, ना ही उस स्थिति से बाहर आने के बारे में सोचना या समझना चाहता है। आज तो मैं मस्त हूँ तो जीवन भर ऐसा ही रहूंगा, यह धारणा हर व्यक्ति की होती है। विधाता ने भविष्यकाल में क्या तय कर रखा है वह तो वही जाने, लेकिन मनुष्य प्राणी के जीवन में अचानक जब कोई बड़ी विपदा आ जाती है तो सुशिक्षित, जागरूक और समझदार लोग तुरंत ही सही जानकारी जुटाकर विकास की राह पर चल पड़ते हैं। जिन्हें अपनी सही मंजिल हासिल हो जाती है, वे अपने आस-पास के इलाके में हमारे जैसे पीड़ितों के बारे में जानकर या उनकी परिस्थिति समझकर सबके उत्थान के लिए कार्यरत हो जाते हैं। जब वह कार्य प्रत्यक्ष रूप में दुनिया के सामने आता है, तब वह समाज उन्नति की ओर अग्रसर हो जाता है। सौराष्ट्र जैसे पिछड़े हुए इलाके में पानी के कमी से ना तो खेती अच्छी तरीके से हो सकती थी, ना ही उद्योग धंधे विकसित हो रहे थे। ज्यादातर लोगों का शिक्षा स्तर भी अच्छा नहीं था। उस इलाके के लोगों की आर्थिक स्थिति निम्न स्तर पर थी क्योंकि उनमें आदिवासी जमातों की भरमार है। बच्चाव तहसील के श्यामखायरी गांव में रहने वाले एक सदन कुटुंब में लालजी भाई का जन्म हुआ। उनका प्रतिष्ठित घराना व्यापार कर सुस्थिति में होने से शिक्षा ग्रहण करने में उनकी अच्छी खासी रुचि थी। लालजी भाई जब पंद्रह वर्ष आयु के थे तो अचानक वे दृष्टिबाधिता के शिकार बन गए। बहुत इलाज करने के बाद जब दृष्टि पुनः प्राप्त करने की कोई आशा ही नहीं रही, तब उन्होंने गुजरात के अमरेली शहर में दृष्टिबाधितों के लिए चलाए जाने वाले स्कूल में लालजी भाई का दाखिला कर लिया। वहां पढ़ाई करते करते लालजी भाई का मिलनसार स्वभाव वहां के सहपाठी और शिक्षकों के साथ बना रहा, लेकिन वहां के शिक्षक श्री बाबूभाई बाबूवाणी से उनका गहरा रिश्ता बन गया। वे लालजी भाई का उचित शिक्षा और समय समय पर मार्गदर्शन करते रहे।
श्री बाबू भाई ने कुछ वर्षों बाद अमरेली स्कूल से त्यागपत्र देकर राजकोट स्थित स्कूल में शिक्षक का पद ग्रहण कर लिया। तब लालजी भाई ने भी उनके साथ रहने के लिए नाम राजकोट स्कूल में दर्ज करवा दिया। वहां माध्यमिक शिक्षा पूरी कर उन्होंने कला शाखा में पदवी प्राप्त की और उसके साथ साथ संगीत विशारद बनकर वह पदविका भी प्राप्त कर ली। इस सब शिक्षा सत्र के दौरान लालजी भाई कई दृष्टिबाधितों से मिले, कई शिक्षकों से जुड़कर उन्होंने स्कूल या संस्थाओं के बारे में अच्छी जानकारी हासिल कर ली। उसके आधार पर अपने कच्छभुज के इलाके में दृष्टिबाधित और विकलांगों के शिक्षण और पुनर्वसन करने योग्य संस्था विकसित करने के इरादे से प्रेरित हुए। सन उन्नीस सौ उनासी में लालजीभाई ने बच्चाव शहर में वरिष्ठ दृष्टिबाधितों के लिए वृद्धाश्रम की स्थापना की। वहां दाखिल होने वाले कई वरिष्ठ लोग कार्य कुशल भी थे, तो उन्हें अपना समय व्यतीत करने के लिए योग्य कार्यशाला विकसित करने की जरूरत महसूस होने लगी। लालजी भाई इस केंद्र के सचिव बन वहां दाखिल लोगों को खानपान, वैद्यकीय और मनोरंजन की सुविधाएं उपलब्ध करवाते थे। वह कार्य करते हुए उनका परिचय श्री करसन भाई मेघजी, श्री प्राणशंकर जोशी, श्री चापसी भाई नंदू, श्रीमती बिंदुबेन वेकारिया, श्री पंकज भाई डगली, श्री जनाभाई दबाकिया, श्री शाशीभाई वेकारिया, श्री हीरालाल चावला जैसे नामी गिरामी लोगों से हुआ। उस केंद्र को विकसित करने के लिए दिन ब दिन अनुदान जुटाने के कार्य में उन्हें श्री जनाभाई दबाकिया, श्री शाशीभाई वेकारिया, श्री हीरालाल चावला इन व्यक्तियों से मदद लेकर उसे आदर्श केंद्र बना लिया। यह सब काम करते करते कई सारे बच्चे, जवान, मध्यम आयु के दिव्यांग लोगों ने तथा उनके माता पिताओं ने लालजी भाई से संपर्क कर उनके शिक्षा, प्रशिक्षा और पुनर्वास के लिए योग्य केंद्र कच्छ भुज इलाके में विकसित करने की जरूरत है, ऐसी इच्छा जाहिर की। यह सब देखकर और समझकर लालजी भाई का स्वयंसेवा में व्यस्त गुट एक शिक्षा और प्रशिक्षा देने वाला बड़ा केंद्र विकसित करने योग्य जगह प्राप्त करने के कार्य में जुट गया। उन्हें राज्य सरकार की तरफ से ऐसा केंद्र विकसित करने के लिए माधापुर इलाके में चार एकड़ भूमि आवंटित कर दी। भूमि आवंटन के लिए अर्जी करते समय उनके कार्य को रजिस्टर करने हेतु नाम देना आवश्यक हो गया। बच्चाव के इस केंद्र का नाम नवचेतन अंधजन मंडल रखा गया था, पर वहां सिर्फ दृष्टिबाधितों को ही दाखिला नहीं दिया जाता, बल्कि सभी प्रकार के दिव्यांगों को भी ऐसी ही सुविधा मिलनी जरूरी थी। लालजी भाई के स्वयं सेवी गुट ने फिर एक बार सेवा कार्य में जुटकर माधापुर में विकलांग विद्याविहार नामक प्रकल्प शुरू किया। वहां पहले तो दिव्यांगों को पढ़ाने के लिए विद्यालय विकसित करना जरूरी था।
पश्चात उन्होंने व्यावसायिक प्रशिक्षा देने के लिए कार्यशाला विकसित करने की जरूरत भी महसूस की। सभी बच्चों को रहने की आवासीय सुविधा भी बनानी जरूरी थी, ताकि दूर दूर के इलाकों से दिव्यांग बच्चे वहां आकर शिक्षित तथा प्रशिक्षित किए जा सके। सन 1981 में माधापुर स्थित केंद्र में दृष्टिबाधित बच्चों को पढ़ाई के लिए जरूरी ब्रेल लिपि में छपे गए किताबों का पुस्तकालय विकसित किया गया। उसी वर्ष सभी प्रकार के दिव्यांगों को प्रशिक्षा देने वाली कार्यशाला भी शुरू की। उस कार्यशाला में मंदबुद्धि, अस्थिव्यंग, कर्णबधिर और दृष्टिहीन प्रशिक्षणार्थी प्रशिक्षा ग्रहण करने लगे। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में सभी प्रकार के दिव्यांगों के लिए प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय भी शुरू किए गए। यह सब करते हुए गुजराती जनता से अपनी दिव्यांग महिलाओं के लिए वसतिगृह शुरू करने की जरूरत महसूस होने लगी तो उन्होंने कन्याकुंज नामक वसतिगृह स्थापित कर दिया। अब सब दिव्यांगों का पढ़ना लिखना आसान हो गया। इस कन्याकुंज के अंतर्गत सभी प्रशिक्षार्थियों को गृहशास्त्र, गृह प्रबंधन, खाना पकाना, कपड़ा कटिंग, सिलाई, हस्तकला और शुभकामना कार्ड बनाने जैसे प्रशिक्षण भी दिए जाने लगे। वहीं पर कसरत, खेल और मनोरंजक कार्यक्रम करते करते धार्मिक कार्यक्रमों का लाभ प्राप्त कर प्रशिक्षार्थियों को समाज के मुख्य धारा से जुड़ जाने का लाभ प्राप्त हुआ, जिससे उनका व्यक्तिगत और सामाजिक पुनर्वास करवाने में अच्छी गति प्रदान हुई। जब इन सभी केंद्रों से शिक्षा या प्रशिक्षा प्राप्त कर दिव्यांग प्रशिक्षार्थी आर्थिक पुनर्वसन प्राप्त करने के योग्य हो गए तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में उन्होंने industrial education and development services देने के लिए विशेष कार्यशाला स्थापित की। उस कार्यशाला से शिक्षा प्राप्त कर निजी कंपनियों में रोजगार प्राप्त होने लगा। हर चीज वक्त के अधीन होती है, कोई नहीं बता सकता किस घड़ी वक्त का मिजाज बदल जाए। 26 जनवरी 2001 में अचानक सौराष्ट्र गुजरात के इलाके में विध्वंसकारी धरतीकंप आया, जिससे विकलांग सेवाओं को लिए बनाई सभी इमारतें जमींदोस्त हो गई। इस नैसर्गिक आपदा से गुजरात राज्य बड़े स्तर पर प्रभावित हुआ था। ऐसी संकट के स्थिति में लालज भाई ने जितने दिव्यांग बच गए उन दिव्यांगों के लिए अस्थायी केंद्र बनाकर उसमें उनको संभाल कर रखा। लालजी भाई के स्वयं सेवी गुट ने इस कार्य को प्राधान्यता से सराहनीय सेवाएं प्रदान की। तब उन्होंने गुजरात सरकार से और चार एकड़ भूमि इस कार्य को आवंटित करने के लिए आवेदन दिया और वह मंजूर भी करवा लिया।
दो हज़ार एक में लालजी भाई के गुट ने फिर एक बार इस सेवा कार्य को विकसित करने के लिए कमर कस ली और देखते देखते उन्होंने माधापुर में अपने आवंटित किए हुए भूखंड के ऊपर आधुनिक तरीके की इमारतें खड़ी कर उसे नाम दिया गया विकलांग विद्याविहार। वहां दिव्यांगों के लिए रहिवासी प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय तथा कार्यशाला भी विकसित की गई। वहीं पर दृष्टिहीन बच्चों के लिए पुस्तकालय भी विकसित किया गया है। वहां गुजराती, हिंदी, अंग्रेजी और संस्कृत भाषाओं में ब्रेल लिपि में छपी गई किताबें और ध्वनिमुद्रित किताबें भी बच्चों को पढ़ाई और साहित्य पढ़ने के लिए उपलब्ध की गई है। वहां अल्प दृष्टि वाले बच्चों को मैग्नीफाइंग ग्लासेस, स्कैनर्स, मैग्निफायर्स तथा संगणक भी पढ़ाई के लिए उपलब्ध करवा दिए हैं, जिसे उनकी पढ़ाई आसानी से हो सके। उसी केंद्र में ब्रेल किताबें छपाने के लिए ब्रेल एम्बोसर तथा ब्रेल डिस्प्ले उपलब्ध करवाया गया हुआ है। विकलांग विद्याविहार में सभी प्रकार के दिव्यांगों को जरूरी सफ़ेद छड़ियाँ, व्हीलचेयर्स, क्रचेस, हियरिंग एड, चश्मे आदि उपकरण मुफ्त में दिए जाते हैं। उनकी विद्यार्थियों की बढ़ते आयुनुसार उनको अलग अलग साइज के उपकरण मुफ्त उपलब्ध किए जाते हैं। वहां दाखिल हुए व्यक्तियों के लिए जरूरी वैद्यकीय सुविधाएं देकर जरूरी हो तो शस्त्रक्रिया ये भी विनामूल्य उपलब्ध करवा दी जाती है। विकलांग विद्याविहार का पूरा इलाका विकसित करते समय ही उसे विकलांग मित्रवत बनाया गया है, जिससे किसी भी विकलांग शिक्षार्थी को पूरे क्षेत्र में स्वतंत्र रूप से आना जाना तथा घूमने फिरने में आसानी हो। दृष्टिबाधित व्यक्ति भी मैदान से बाहर न जा पाए या सीढ़ी आने के पहले सतर्क हो जाए, ऐसी फर्श पर मार्किंग बनाई गई है। आजकल तो वहां संगणक प्रशिक्षण केंद्र भी प्रशिक्षार्थियों के लिए बनाया गया है। इसके साथ साथ वे उस केंद्र का उपयोग साइबर कैफे कर अपनी पढ़ाई या जिज्ञासा मिटाने के लिए जरूरी जानकारी जुटा करना संभव हो गया है। सन 2004 में बच्चाव शहर में बनाया गया वृद्धाश्रम पुनर्स्थापित करवाया गया। वहां रहने वाले दृष्टिबाधितों के और दिव्यांगों के लिए गायन वादन और मनोरंजन की सुविधाएं उपलब्ध करवाई गई है। समय समय पर उन्हें पर्यटन यात्राओं में तथा धार्मिक कार्यक्रमों में सहभागी होने का मौका भी दिया जाता है, ताकि वे समाज से जुड़े रहे और कुछ समय हो सके तो हस्तकला द्वारा वस्तुएं और बक्से बनाने में कर व्यस्त रहे। सभी दिव्यांग उनकी स्वास्थ्य और आरोग्य की जांच कर वैद्यकीय सेवाओं का भी लाभ उठा सकते हैं।
आठ वर्ष पहले उन्होंने अपने क्षेत्र में रहने वाले ज्येष्ठ नागरिक, दिव्यांग और जरूरतमंद लोगों की विनामूल्य चिकित्सा की सुविधा भी विकसित की हुई है, जिसका लाभ सभी वरिष्ठ नागरिक तथा जरूरतमंदी को मुफ्त में दिया जा रहा है। आजकल उनकी कार्यशाला में बुनाई काम, कढ़ाई, सिलाई, cutting, book binding, screen printing कार्य सिखाए जाते हैं, ताकि वे स्वयं रोजगार पाकर आर्थिक दृष्टि से स्वयंपूर्ण हो सके। उनके औद्योगिक प्रशिक्षण केंद्र में उन्हें रोजगार पाने में समर्थ होने के अनुकूल प्रशिक्षण देने के साथ साथ टेलीफोन ऑपरेटर, कंप्यूटर ऑपरेटर, कर, टाइपिंग, स्टेनोग्राफी, असेंबलर जैसे ट्रेडर्स भी सिखाए जाते हैं ताकि वे औद्योगिक क्षेत्र में रोजगार पा सके। उन्होंने अपने परिसर में एक आधुनिक फिजियोथेरेपी सेंटर विकसित किया है। वहां पर अनेक यंत्रों की सहायता से सभी मरीजों को आवश्यक थेरेपी देकर तंदुरुस्त बनाया जाता है। विविध यंत्रों और विशेषज्ञों द्वारा इसी धरती पर उन्होंने दूसरा ऐसा ही फिजियोथेरेपी सेंटर लाकड़िया नामक विभाग में शुरू किया हुआ है। जनसेवा के इस प्रकल्प में कई सारे दृष्टिहीन फिजियोथेरेपिस्ट तथा एक्यूप्रेशर मजगे के व्यवसायियों को रोजगार प्राप्त होने का मौका उपलब्ध हो रहा है। नवचेतन अंधजन मंडल ने प्रशिक्षार्थियों को सर्वांगीण रूप से विकसित करने के लिए खेलकूद प्रतियोगिताएं, संगीत प्रतियोगिताएं, अंतर्गत कलागुणों का विकास करने के लिए प्रतियोगिताएं आयोजित करता है। पर्यटन क्षेत्र का लाभ भी अपने संस्था में प्रशिक्षा ग्रहण करने वाले विकलांगों को दिया जाता है। वैसे उनके सर्वांगीण विकास हेतु अनेकोंविध कार्यक्रम आयोजित कर उन्हें समाज की धारा में सम्मिलित होने का मौका प्रदान करते हैं। नवचेतन अंधजन मंडल को अपने सभी प्रशिक्षा केंद्र तथा उनके परिसर में दिव्यांगों के लिए बाधा मुक्त पहुंच विकसित करने के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त हुआ है। वैसे ही उन्हें बेस्ट एम्प्लॉयर अवार्ड भी मिल चुका है। उसके अलावा उन्हें निम्नलिखित सभी पुरस्कार देकर गौरवान्वित किया गया है। Times Gokula charitable trust Gokula award 2015 8 February 2016। Times glory of Gujarat awards दो शून्य एक पाँच for best rehabilitation services to persons with disabilities on 24 July 2015 at Raj Bhavan Gandhinagar. Times Shashtipurti Samiti Madhapar 28 December 2014। Times अंध अपंगजन विकास मंडल मोगरी 20 दिसंबर 2014।
Times सड़सठ eighth Independent Day celebration for education file special award Bhuj by M R Narendra Modi on 14 August 2013। Times Akhil Bharatiya Prajapati Kumbhakar Mahasangh New Delhi at Ambaji on 9 September 2012। Times doctor Neelkanth Chhatrapati award दो शून्य शून्य नौ for the best services to visually impaired persons at Ranip Ahmedabad on 22 January 2012। Times Akhil Kutch Viklang federation Bhuj on 21 April 2012। Times national award दो शून्य एक एक presented by Shri Mukul Wasnik, Minister of Social Justice and Empowerment Government of India for the empowerment to person with disabilities at New Delhi on 3 December 2011। Times Sarojini Triloknath award दो शून्य शून्य आठ शून्य नौ awarded by Mrs Krishna Thirh, Union Minister of State Women and Child Development Delhi at National Association for the Blind on 7 January 2010। Times Lieutenant Bhikhabhai Shah award 2008 awarded by Shri Fakirbhai Vaghela, Minister Social Justice and Empowerment Government of Gujarat on 12 September 2008। Times Pragnachakshu charitable trust Junagadh 2008। Times Viklang Jeevan Vikas Mandal Mundra ग्यारह तीन दो शून्य शून्य सात चौदह बारह दो शून्य एक चार। टाइम्स अंध अपंग मानव कल्याण सोसाइटी मांडवी डेटेड 28 जनवरी 2007। टाइम्स प्रजापति केलवानी मंडल रपर dated 2 July 2006। Times National Association for the Blind Junagadh dated 9 June 2006। Times Kutch Vikas Trust Dhanpar dated 21 August 2005। Times Kutch district Prajapati Sangh Samiti Bhachau dated 16 October 2005, 3 October 2004। Times Indulal Yagnik Smarak trust Vadodara dated 6 March 2005। Times Prajapati Samiti Gandhidham dated 30 October 2004। Times Andhjan Sarvodaya Mandal Rajkot dated 21 August 2004। Times Anjar Prajapati Samaj dated 26 January 2004। Times Shankar Singh Vaghela ex dot chief minister of Gujarat dated 30 April उन्नीस सौ सत्तानवे। Times Andhjan Kalyan Mandal Rajkot in उन्नीस सौ छियानवे on the occasion of silver jubilee. Times Amreli district Andhjan Pragati Mandal dated तेरह शून्य सात एक नौ आठ छः इक्कीस शून्य नौ एक नौ आठ सात एंड उन्नीस दिसंबर दो हज़ार तीन।
लालजी भाई सिर्फ दिव्यांगों के लिए ही काम नहीं करते, बल्कि समाज के दुर्लक्षित और गरीब घटकों के लिए भी काम करने में सक्रिय सहभाग देते हैं। वे समाज हित को सर्वोपरि मानकर सामाजिक विकास के सभी कार्यों में सम्मिलित होकर अपना जीवन सत्कार्यों में समर्पित कर रहे हैं। बहुजन हिताय बहुजन सुखाय कार्य गुजरात राज्य के सौराष्ट्र विभाग में करते हुए दिव्यांगों का सामाजिक तथा आर्थिक पुनर्वास साधने के लिए आज भी अपनी नेतृत्वशीलता से सफलता की ओर ले जाने वाला यह सुप्रसिद्ध Laljibhai Prajapati अपनी मातृभूमि को श्रेष्ठता की ऊंचाई तक पहुंचाने के लिए अविरत कार्यक्षम सौराष्ट्र का लाल बना हुआ है। हेमंत ज पाटिल, मानद सचिव, National Association for the Blind, India.